नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित पुनेठा और India News के डिजिटल चैनल inkhabar में आप सभी का स्वागत है। Rohit Sharma यानी कि इंडियन टीम के हिटमैन, वर्ल्ड कप में हीरो रहे थे भारत के। भले ही वर्ल्ड कप नहीं जीत पाई हो टीम इंडिया, लेकिन हीरो का तमगा तो उनको हासिल हो ही गया था, क्योंकि उनके बल्ले से पांच शतक निकले थे विश्व कप में, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड था। छह सौ अड़तालीस रन rohit sharma ने बनाए थे। इसके अलावा और भी रिकॉर्ड्स rohit sharma के नाम हैं। वो अकेले ऐसे बल्लेबाज हैं rohit sharma जिनके, जिनके खाते में वनडे में तीन डबल सेंचुरीज दर्ज हैं। तो हर तरीके से जो उनको हिटमैन नाम दिया गया वो बिल्कुल परफेक्ट उन पर बैठता है। और अभी फिलहाल rohit sharma इस शानदार परफॉर्मेंस के बाद अब तैयारी कर रहे हैं वेस्टइंडीज में दमदार प्रदर्शन की। लेकिन इस बीच वर्ल्ड कप के बाद और वेस्टइंडीज़ दौरे के शुरू होने से पहले जो इस वक्त rohit sharma सबसे ज्यादा चर्चाओं में है, उसके पीछे वजह है कि विराट कोहली और rohit sharma के बीच क्या चल रहा है, ये चीज सब जानना चाहते हैं। खैर, इसका तो पता नहीं चल पाया कि क्या दोनों के बीच टसल है या क्या दोनों के बीच टेंशन है, लेकिन जिस तरह से एक्शंस उनके Social मीडिया पर हो रहे हैं उससे ये चीज तो जरूर नजर आ रही है कि हाँ, कुछ ना कुछ जरूर है। क्या है वो तो विराट जाने या फिर rohit sharma जाने या फिर अनुष्का, अनुष्का शर्मा जाने, क्योंकि पिछले दिनों हमने देखा था कि rohit sharma ने पहले विराट कोहली को अनफॉलो किया था, उसके बाद उन्होंने अनुष्का शर्मा को अनफॉलो कर दिया, जिसके बाद अनुष्का शर्मा ने एक जवाबी ट्वीट भी किया जिस पर उन्होंने लिखा था कि जो समझदार आदमी है वो पूरी तरह से चुप है। उनका निशाना, उनका जो इशारा था वो विराट कोहली की तरफ था, क्योंकि विराट कोहली ने इस पर अभी तक कोई भी रिएक्शन ना तो पर्सनली दिया है, ना ही अपने किसी ट्विटर के जरिए या किसी Social मीडिया अकाउंट के जरिए। खैर, ये सब बातें अभी करने का मकसद ये था क्योंकि मुझे rohit sharma के बारे में आपसे बात करनी थी। ये टेंशन चल रही है, लेकिन इन टेंशन के बीच भी rohit sharma ने जो सुकून के पल हैं अपने लिए वो ढूंढ लिए। और अब आप जाहिर सी बात है कि सुकून एक क्रिकेटर को कहां मिलेगा, क्योंकि देखिए क्रिकेटर क्या होता है, बहुत सारे टूर्स करने पड़ते हैं, दौरे करने पड़ते हैं। अभी वर्ल्ड कप इंग्लैंड खेल कर आए, अब वेस्टइंडीज़ जाना है, उसके बाद फिर अगले दौरे प्रस्तावित होते हैं। तो क्रिकेटर्स जो होते हैं, इंटरनेशनल क्रिकेटर्स, उनको बहुत कम टाइम मिलता है अपनी फैमिली के साथ वक्त बिताने का। तो ये वर्ल्ड कप और वेस्टइंडीज़ दौरे के बीच का जो टाइम है, ये क्वालिटी टाइम rohit sharma इस वक्त अपनी फैमिली के साथ बिता रहे हैं। और उनके परिवार में उनकी पत्नी है, एक छोटी बेटी समायरा है, और उसी बेटी समायरा के साथ उन्होंने कुछ मस्ती भरे जो पल हैं उनको शेयर किया है अपने इंस्टाग्राम के Social मीडिया अकाउंट पर, जिसमें वो एक पार्क में, संभवतः हो सकता है कि उनकी सोसाइटी का जो पार्क है उसमें अपनी बेटी के साथ वो मस्ती करते हुए दिख रहे हैं। अपनी बेटी को, छोटी सी बेटी है उनकी, बहुत प्यारी सी बेटी है, उसको गोद में rohit sharma ने लिया हुआ है और एक झूले पर वो झूलते हुए नजर आ रहे हैं। और साथ ही इस, इस वीडियो को जो कैप्शन उन्होंने दिया है rohit sharma ने, इसमें वो लिखते हैं कि संडे का मैक्सिमम लेने की मैं कोशिश कर रहा हूं। तो ये बताता है कि मैं, शायद वो संडे का दिन था और उस संडे के दिन को पूरी तरह से वो एंजॉय कर रहे हैं। वो कह रहे हैं हालांकि थोड़ा सा डर भी लग रहा है। इसके पीछे वजह ये थी क्योंकि वो एक स्लाइडर होता है ना झूला, उस स्लाइडर में वो ऊपर से नीचे अपनी बेटी को गोद में लिए हुए आ रहे हैं। तो संभवतः एक पिता भी है rohit sharma, तो पिता के मन में एक डर तो होता ही है सिक्योरिटी के लिए कि उनको लग रहा होगा कि ऐसा ना हो कि ऊपर से फिसल के मैं नीचे आ रहा हूँ तो मेरी बच्ची मेरे हाथ से छूट जाए। खैर, ये सब एक हल्के फुल्के मूड में उन्होंने इस चीज़ को लिखा है, इस चीज़ को शेयर किया है। तो एक, एक तरफ टेंशन भरे पल चल रहे हैं विराट कोहली और rohit sharma के बीच, लेकिन इन टेंशन भरे पलों के बीच में से ही rohit sharma ने क्वालिटी टाइम अपनी फैमिली के लिए निकाला है। इस वीडियो को उन्होंने पोस्ट किया और इस वीडियो के जरिए एक पिता का अपनी अपनी बेटी के प्रति प्यार नजर आता है, एक पति का अपनी पत्नी के प्रति जिम्मेदारी का भाव नजर आता है, क्योंकि इस वीडियो में उनकी पत्नी की आवाज़ भी जो है वो, वो सुनाई दे रही है। और इसके साथ ही उन्होंने फिर एक, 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 एक फ़ोटो भी अपने इंस्टा अकाउंट पर शेयर किया है, जिसमें वो ये बताते हैं कि वो मूवी देखने गए अपने परिवार के साथ, अपनी पत्नी के साथ। तो कम टाइम है, लेकिन एक क्वालिटी टाइम अपने परिवार के साथ बिता रहे हैं। और वैसे भी अब 31 तारीख को तो टीम इंडिया वेस्टइंडीज़ के लिए रवाना होने ही वाली है, जहां पर वेस्टइंडीज़ के साथ उनको तीनों फॉर्मेट में मैचेस खेलने हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी खेलना है, वनडे खेलना है, टेस्ट खेलना है। और मुझे लगता है कि rohit sharma को शायद अब जो ये परिवार कहते हैं ना कि परिवार के साथ जब आदमी कुछ सुकून के पल बिता लेता है तो उसको एक अंदर से कहते हैं ना कि उसको एक अंदर से नई ताकत मिलती है अच्छा परफॉर्म करने की। और अब तक rohit sharma के हम टेस्ट करियर को देखें तो कोई बहुत आउटस्टैंडिंग नहीं उसको कहा जा सकता। जिस तरह का आउटस्टैंडिंग उनका आईपीएल करियर रहा है, जिस तरह का आउटस्टैंडिंग जो है परफॉर्मेंस उनकी टी ट्वेंटी में रही है, और वनडे में तो कहने ही क्या है rohit sharma की बहुत दमदार परफॉर्मेंस उनकी रही है। लेकिन ऐसा अभी तक वो हिटमैन वाला रोहित जो है ना, वो अभी तक टेस्ट क्रिकेट में निकल कर नहीं आया है। तो मुझे लगता है कि क्वालिटी टाइम वो बता रहे हैं और इन सब टेंशन्स जो चल रही हैं उनके, आ, उनके सराउंडिंग्स में, उनके आसपास, उन सब टेंशन्स को दूर कर रहे हैं और एक कूल माइंड से वेस्टइंडीज़ दौरे को मुझे लगता है वो फोकस भी कर रहे हैं अपने परिवार के साथ रहकर। और उम्मीद हम कर सकते हैं कि अपने परिवार के साथ ये सुकून भरे पल आ, बिताने के बाद rohit sharma अब टेस्ट मैच में वेस्टइंडीज़ में हंगामा कर दें, एक तरफ से, एक तरह से मैं कहूँगा कि बिल्कुल दमदार प्रदर्शन कर दें, ताकि जो अब तक प्रश्न चिन्ह लगता रहा है rohit sharma के परफॉर्मेंस पर टेस्ट मैच को लेकर, वो भी एक प्रश्न चिन्ह खत्म हो जाए उनके, आ, उनके, उनके क्रिकेट करियर में। क्योंकि देखिए, ये तो हम सब जानते हैं कि बहुत दमदार, बहुत शानदार क्रिकेटर हैं rohit sharma, इसमें कोई डाउट नहीं है। उनके तरकश में ऐसे ऐसे तीर हैं, उनके, आ, उनके बल्ले से ऐसे ऐसे शॉट्स निकलते हैं जिसने बड़े बड़े दिग्गजों को अपना मुरीद बना लिया है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आ, अच्छा टाइम बिता रहे हैं अपने परिवार के साथ और rohit sharma, और एक कूल माइंड के साथ वो यहाँ से वेस्टइंडीज़ जाएँ, अच्छी यादों को लेकर वो वेस्टइंडीज़ जाएँ और उन्हीं यादों के जरिए वेस्टइंडीज़ में वो धाकड़ परफॉर्म करें और टीम इंडिया को वेस्टइंडीज़ में भी जीत दिलाएं। हमारी तरफ से शुभकामनाएं हैं। नमस्कार।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।